Hello everyone, welcome to EasyFi presents crypto news. Do more with DeFi. तो आज की crypto news में हम बात करेंगे, इथीरियम ने अपना ऑल टाइम हाई अचीव किया है February fourth twenty twenty one को, और इथीरियम टू पॉइंट ओ जो प्रोजेक्ट है वो third-largest staking network बन चुका है क्रिप्टो वर्ल्ड में। तो अब Ethereum two point O basically Ethereum का ही एक प्रोजेक्ट है। इथीरियम में जो भी इश्यूज आते थे स्केलेबिलिटी के, या जैसे ही नेटवर्क पे कंजेशन होती थी तो उसकी गैस फीस इंक्रीज हो जाती थी, तो इन्हीं इश्यूज को सॉल्व करने के लिए Ethereum two point O project को डिज़ाइन किया गया था, जो कि प्रूफ ऑफ स्टेक पे काम करेगा। तो Ethereum two point O project जो है अब वर्ल्ड का, क्रिप्टो वर्ल्ड का थर्ड लार्जेस्ट जो है staking network बन चुका है। तो staking network क्या होता है? staking network वो नेटवर्क होता है जिसमें जो यूजर्स होते हैं अपनी एसेट्स को लॉक कर देते हैं और उनको इन रिटर्न कुछ रिवॉर्ड मिलता रहता है। जैसे आपको मान लीजिए इथीरियम टू पॉइंट ओ में स्टेक लेना है, तो आप Ethereum two point O project में अपने कुछ ईथर हो, होंगे वो आप लॉक कर देंगे, तो आपका अकॉर्डिंगली वो स्टेक मिल जाएगा। तो अब आ, हम देखें वैल्यू, अगर Ethereum two point O project में around two point zero nine percent जो वैल्यू सप्लाई है इथीरियम की वो लॉक्ड पड़ी है, जिसकी अगर हम वैल्यू देखें तो अराउंड फोर बिलियन डॉलर है। और अगर अभी वर्ल्ड का फर्स्ट staking network हम देखेंगे तो पोल्का डॉट है। पोल्का डॉट की अराउंड सिक्सटी परसेंट जो सप्लाई है उसके staking network में लॉक्ड पड़ी है, जिसकी जो वैल्यू है वो around ten point eight billion dollar है। और अगर हम सेकेंड प्रोजेक्ट देखें तो वो है कार्डेनो। कार्डेनो में भी उसके इकहत्तर परसेंट जो सप्लाई है वो लॉक्ड पड़ी है, जिसकी जो वैल्यू है वो around nine point five billion dollar है। तो अभी क्या हुआ है कि जो इथीरियम टू पॉइंट ओ है वो third-largest staking network बन चुका है। तो आ, क्या है, जो जो इन्वेस्टर्स हैं उनका जो इंटरेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा है Ethereum two point O project के लिए, तभी वो अपनी एसेट्स हैं उनमें लॉक करते जा रहे हैं। अगर हम जनवरी में ही देखें तो जनवरी के स्टार्टिंग में ही वन मिलियन जो ईथर है वो लॉक्ड हो गए थे Ethereum two point O project में। तो इससे एक और इफेक्ट हुआ है, जो इथीरियम का प्राइस है उसने अपने ऑल टाइम हाई जो कि sixteen hundred eighty nine dollar के अराउंड है उसको अचीव कर लिया है।
Ethereum का राइज होने का भी एक यही एक रीज़न माना जा रहा है। इससे क्या होता है कि जैसे अगर किसी भी एसेट्स में अगर उसका स्टेक बढ़ता जा रहा है, उसका अगर staking network में वो एसेट्स बढ़ रही हैं तो उसकी जो मार्केट में सप्लाई है वो कम होती जाती है। और जैसे ही मार्केट में उसकी सप्लाई कम हो रही है और उसकी डिमांड अगर इंक्रीज़ हो रही है तो उसका जो प्राइस है वो इंक्रीज़ होता है। तो इसलिए इथीरियम का भी जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा राइज हो रहा है इसी वजह से। और जो इन्वेस्टर्स हैं उनका भी इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहा है इथीरियम टू पॉइंट ओ के लिए भी और इथीरियम के लिए भी। तो ऐसे ही एक प्लेटफॉर्म है EasyFi. EasyFi DeFi का ही एक प्रोजेक्ट है जो डीफाई के लिए एज अ कैटलिस्ट काम करता है। तो इस पे एक बार आप चेक कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्लेटफॉर्म है और इसमें इन्वेस्टर्स का जो इंटरेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है आज के टाइम पे। तो ये आज हमारा जो हमने न्यूज़ में शेयर किया कि जो इथीरियम है उसका प्राइस भी अपने ऑल टाइम हाई को टच कर गया है और इसके अलावा जो Ethereum two point O project है वो भी third largest staking network बन चुका है। और इसके अलावा डेरिबिट ने भी बताया है कि डेरिबिट के अकॉर्डिंग जो इथीरियम का प्राइस है वो नियर फ्यूचर में टू थाउजेंड डॉलर को टच कर सकता है। और जो ट्रेडर्स हैं वो भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो इथीरियम है वो जल्दी ही टू थाउजेंड डॉलर के प्राइस मार्क को भी अचीव कर लेगा। तो रिसेंटली हमने एक पोल कंडक्ट किया था जिसमें हमने एक क्वेश्चन पूछा था आपसे कि जो Wall Street Bets short term के लिए भी किसी भी एसेट के प्राइस को पंप कर रहे हैं तो क्या वो सही कर रहे हैं या नहीं। तो हमें जो रिप्लाई मिला, हमें पाँच सौ प्लस उसके रिप्लाई मिले थे। तो उसमें से बारह परसेंट लोगों का ये मानना था कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता और चौंतीस परसेंट लोगों का ये मानना था कि वो सही नहीं कर रहे हैं और चौवन परसेंट लोगों का ये मानना था कि वो सही कर रहे हैं। तो गाइज़ ऐसे ही हम इसमें एक और पोल लेके आएंगे, तो प्लीज़ आप उसमें वोट करना ताकि हम आपके व्यूज़ जान सकें कि आप उसके बारे में क्या सोचते हैं। तो हम कल की वीडियो में छः बजे इसका जो रिज़ल्ट है वो भी डिक्लेयर करेंगे कि पोल का जो रिज़ल्ट है वो क्या रहा। तो अगर आप बिटकॉइन और इथीरियम के प्राइसेस को अलग अलग एक्सचेंजेस से कंपेयर करना चाहते हैं तो आज ही विजिट करें हमारे प्लेटफॉर्म होडल इन्फो डॉट कॉम को। और अगर आप cryptocurrency के बारे में और ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आज ही विजिट करें हमारी वेबसाइट Finstreet डॉट इन को और सब्सक्राइब करें हमारे courses Cryptonite and Cryptonext को। तो ये थी आज की हमारी crypto news. अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe to Finstreet. Thank you.